आप श्रभी का श्वागत है विलेंदर है दोस्तों आज बताने जा रहे हैं कि आप किस तरीके से जीवन परियंत्र रोगों से मुक्त रह सकते हैं इसके लिए आप मेरा वेबिनार अटेंड कर सकते हैं जो ट्वेंटीन्थ नवंबर को संडे को आयुजित किया जा रहा है जो आउनलाइन माध्यम से होगा जो भी जुड़ना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन में नमर दिया गया होगा उस पर आप कॉंटेक्ट करके वाट्सप नमर होगा उससे आप जुड़ सकते हैं और जान सकते हैं वो सारे रहस जिसको अधी आप अपनाएंगे तो बीमारियों स मुक्त रखने में आप सक्षम हो जाएंगे क्योंकि आप खुद का डॉक्टर बन चुके होंगे आप वेबिनार अटेंड करते हैं जो वेबिनार फ्री ओफ कोस्ट होगा नो हीडेन चार्जेज कुछ भी नहीं बस आपको जोइन करना है और तीस मिनट का ही होगा इसमें व कि इतने बीमार हो रहे हैं इतने सारे होस्पीटल होने के बावजूब भी इतनी डिट डिजीजेस से क्यों हो रही किसी भी बिमारी का इलाज क्यों नहीं है पक्का सभी दवा खाखा कर जी रहे हैं और अपने सरीर को खराब कर रहे हैं ऐसा क्यों है क्या मानो मस्तिक्स में अभी छाया हुआ है और क्या चलता रहता है जिसके कारण लोगों के पास एनलाइज करने का भी समय नहीं बचा है कि या वो एनलाइज कर सके कि हम बिमार क्यों हो रहे हैं और क्या हमें दवा खाने से कोई बेनफिट हो रहा है वो एनलाइज इंगिंग पावर क्यों नहीं है लोग क्यों दूसरे पर इतना ज़्यादा भरोसा करते हैं क्यों डाक्टरों पर इतना ज़्यादा भरोसा करते हैं और दबा को लगातार खाये जा रहे हैं खाये जा रहे हैं और धीरे धीरे अपनी बीमारी को बढ़ाये जा रहे हैं जब लास्ट मुमेंट आता है तो पदा चलता है किड्नी फिल हो गया या लीवर फिल हो गया लीवर सिरोसिस हो गया इस तारी समस्याएं आखिर क्यों है आप किस तरीके से इन जंजालों से बच सकते हैं इन सड्यंत्रों से बाहर निकल सकते हैं जिसमें आज नबे से पंचानवे परसेंट लोग फसे पड़े हैं दवा की जरूरत क्यों है जब सरीर इतना सक्तिसाली है आपका ब्रेन कितना सक्तिसाली है हर तरीके का बिमारी को तरीके साब हीन कर सकते हैं तो medicine क्या हो सकता ही th3e medicine किसी भी भी मारी को ठीक कर ही सیکता कि उर्व मस्थिक्स का जो signal होता है पेल ऑनिक्षी की भीकी इस कंफर्ड का जो signaling system होता है signaling system को पूरी तंगी से block कर देना बाढ्सित कर देना मेजिस सें क खास करकर एलोपेटिक मेडिसीन का जो आपके संसेशन को समाप्ट कर देता है लगता है कि आप विमारी से मुक्त हो रहे हैं या मुक्त हो गए हैं लेकिन ऐसा होता नहीं है जैसे है उसका प्रभाव खत्म होगा वो दुगनी पावर के साथ बीमारी आपको पता चलेगा कि मेरा बीमारी तो बिल्कुल जितना था उससे बहुत कहीं अधिक जादा बढ़ गया है क्योंकि जो जो रूट काउज था विमारी का उठीक हुआ नहीं और आगे बढ़ता चला गया आपको पता भी नहीं चल रहा है तो इन सारी समस्याओं से आप कैसे छूट सकते हैं यह सारे रहस आप अधि जानना चाहते हैं तो बीच तारी को आवस जॉइन करें कांटेक्ट करेंगे 888-07304-735 और वाटसप नमर से यह मेरा वाटसप नमर इसे आप कांटेक्ट करके और अधि आप हाई लिख कर भेजेंगे तो उसे हैं हम अपने वेबिविनार में सामिल करेंगे और फिर आप उस वेबिनार का हिस्सा होंगे और जानेंगे गुप्तरहस जिससे आप बीमारियों से तो बच ही सकते हैं प्लस में दीन भर तरो ताजा भी रच सकते हैं और जो साइड इफेक्ट्स है दवाओं का उससे भी बच सकते हैं और दवा छोड़ ही देंगे कि लाइफ टाइम के लिए आप वेबिनार जोइन करेंगे और जानेंगे कि क्या है नुकसान दवा लेने से तो अवस्य जूड़ें इससे और जाने कि आप किस तरीके से स्वस्त रह सकते हैं मस्त रह सकते हैं और एक जीवन ऐसा जीवन होना चाहिए जिसमें की प्रशनता हो कि इंटर्नल हो बहरे दिखावतों जोग मजबूरी में हैं और लेकिन ऐंटर्नली बहुत सारे डिसकंफट होते हैं किसी को क्यों चीफिपेशन न हैं कहीं गाठे बन रही है । परदेशन 46 में अनाप सना बाते चल रही है मस्तिक्समें खूब फ्रॉ रहा है लेकिन के गंभीर विसे आज बना पड़ा है और जैसे जैसे लोग वेस्टरन कल्चर को अपना रहे हैं वैसे वैसे भारत की संस्कृती को बहुत ज्यादा ठेस भी पहुँच रही है तो ये सारे चीजों को लेकर हम चर्चा करेंगे जो पॉलिसी है जो पदती है वो भी धीरे धीरे वेस्टरन से लाया जा रहा है उसमें भी लोग फस्ते चले जा रहे हैं उसे भी को फायदा होना नहीं है किताबी ग्यान प्राप्त करके क्या मिलेगा कुछ भी प्राप्त नहीं है उसे अदे 6-7 महीने छोड़ दे तो सारे ज खाना पीना बस यहीं जीवन की जो है आज कर सित्दान्त हो रखा है और यहीं लक्ष भी हो रखा है लोगों का कि ज्यादा ज्यादा अरजित कैसे करें जीवन का सत्त वो नहीं लोग भटके हुए तो उस भटकाव को वापस अब ला सकते हैं जब आप four dimensional अपने आपको समझेंगे आप फिजिकल सिफ्फ लोग फिजिकल समझते हैं और चार वाक सित्दान्त पर चल रहा है चारवाक सिद्दान पर चलने का मतलब यह है कि चारवाक का सिद्दान यही है कि कर्जा लेकर घी पियो और मस्त्र हो और जो आपको दिख रहा है वही सत्थ है जो नहीं दिख रहा है वो सत्थ नहीं है जबकि आखों से देखा हुआ भी बहुत बार सत्थ नहीं होता क्योंकि इसके पीशे कुछ और ही तठ्थ होता है तो किसी भी चीज पो सही तरीके से जानने के लिए four dimensional step होता है चार dimensional में आप जान सकते हैं physical mental social and spiritual यह चारो dimensional को आप अब इस च्ट्रॉंग कर लेते हैं और स्ट्रॉंग करने का तरीका step Vadis strateg यह नहीं कि कि अचानक आप गहंटे मेडिटेशन करें और चारु को बाइलेंस कर लें ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है जब तक आप प्राक्टिस नहीं करेंगे तब तक बेनेफिट नहीं प्राप्थ हो सकता प्राक्टिस करना ही पड़ेगा तो आप कैसे प्राक्टिस के लिए अपन चीजों को समझें और प्राक्तिस करना करें जैसे जैसे फ्राक्टिस करना साथ करेंगे कि आपके अंदर फैसिकल कंडिस्प्लीम ऑटोमेटिक यह आना चाहिए आए जीगा जब सही प्राक्टिस को आप सही अलाय्मेंट के साथ सही पोशीक अप करते हैं यह जो तकनीक को बताया जाएगा और करते तो में पेसीप्ली नृइगा उसके बाद मेंटल लेभल पर डिस्चीप्ली नृइगा उसके बाद शोशल लेभल पर डिस्चीप्ली आएगा किसी को गलत अब सब्सक्राइब नहीं कहेंगे इस टाइब कर डिसिप्लीन आपके अंदर आपको कुछ करने की जरूत है अस्टेप वाइस चलेंगे तो सरकुछ अपने आपको उसके बाद प्रिच्वल लेबल पर डिसिप्लीन आजाएगा उसके बाद मन आपको लेबल ऑफ कॉंसेट्रेशन भी था जिसके कारण उन्होंने पूरे किताग को सिर्फ पलट कर अपने मस्तिक्स में उतार लिये थे तो इस ट्राइब की छमता के लिए आपको काम करना पड़ेगा मेहनत करना पड़ेगा किसी किसी का विलक्षन परतिभा जो पहले संसकार हो जो बचपन से ही योगी होते हैं बचपन से ही बुद्धिमान होते हैं बहुत सारे ऐसे होते हैं लेकिन आज की साइंस इस बात को नहीं मानेगी साइंस का मानना है कि सब का मस्तिक्स एक ही समान है एक ही तरीसे से टीट किया जाए लेकिन यह बिलकुल सही नहीं है हर ब्यक् तो चलिए आप वेबिनार को जरूर से जरूर अटेंड करें और जाने वो रहस जिससे आप बीमारियों से मुक्त रह सकते हैं अपने परिवार को भी मुक्त रह सकते हैं और खास कर मेरा उद्देश है मेडिसीन फ्री लाइफ बिल्कुल जो फालतू के मेडिसीन से उससे बिल्कुल फ्री कर देना है अपने आपको घर में एक भी मेडिसीन नहीं होना चाहिए यह खासी हो जुकाम हो है इस त्रीके कि कोई भी मेडिशीन नहीं होना चाहिए घर में लाइफ ही उटॅट हो और खाने में भी आप क्या खाएं थोड़ा सा डायीट को कंट्रूल करने की कोशिश करें ऐसे ज़रूरी नहीं है जबर जस्ति कंट्रोल करने की जो मन है उखाएं लेकिन आप थोड़ा बहुत जो सिद्धान्त आपको बताएं जाएंगे उसका आप अनुपालन करेंगे तो बिमारियों से बचे रहेंगे कोई भी बिमारी वही नहीं सकता तो आज के लिए बस इतना ही वेबिनार को ज्वाइन करें और मोडन योगिक लाइफस्टाइल हवेशा अप लोगों के स्वश्थ है जीवन की कामना करता है और करता रहेगा और हवेश इस टाइप का वेबिनार आज ब्रूत करता रहेगा जिससे जर मानस को जर्णकल्यान के के लिए प्रस्तूत किया जा सकते सके और जिसका निरंतर उपयोग से निरंतर निरोगी रहा जा जा सके इस टाइप के टेक्नीक को बिक्सित करते रहेंगे और लगातार रुसर्च भी जा रही है कि किस तरीके से मनुस्त स्वस्त रह सकता है और अपने कमफोटेबिलिटी के अनुसार यह नहीं कि किसी चीज को आप बिल्कुल ही छोड़ दें नहीं जो आपके अंदर इस टाइप का डिसिप्लीन होना चाहिए जो की गलत है उसको आपका ब्रेन खुद हटाए आपको जोर ना लगाना पड़े किसी चीज को छोड़ने के लिए कि आज इतने इस तरीके का वातावर्न हो रखा है कि मनुस को देवतुल माना जाता है लेकिन आज इस हद तक मनुस गिर चुका है कि उससे अच्छा पसूही होता है बहुत लोग को कहते हुए भी सुना होगा तो इस सारे क्यों है इस टाइप कि जो बीमारियें लोगों में प जिससे मनुस जिससे देवतुल माना जाता है वो पास्वी कुरितियों की और बढ़ चला है और अग्रसर है मनुस से हम ऐसा गलत काम ही कर रहा आजकर ऐसा क्यों है तो जानने के लिए आप जरूर वेबिनार अटेंड करें तब कित तक के लिए आप जनाज करें वए नाश काया जरूर दून और और बढ़ भर न के समेरे है ड़ाये और भालत के सब्सु DOइस सेुख कर